दोस्तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं टीकी शॉट वीडियो एप में हम प्राइविसी सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो प्राइविसी सेटिंग्स करना बहुत ही जरूरी होता है जिससे हमारी प्राइविसी है जो हमारे अकाउंट पर बनी रहती है तो दोस्तो बहुत ही असानी से सीखने वाली हैं तो उसके लिए पूरा वीडियो लाज सके जरूर देखें और इसी के साथ वीडियो हेल्फ फूर्ड रही हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए आयो तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके बाद आप सभी को टॉप राइट कॉड़ल में ठी लाइन से नज़र आ रही होंगी हमें уп hardly करें जिसके बाद आप सभी को सबसे नीचे सेटिंग्स का अउप्चिन मिल जाएगा हमまだ इस पर किलीक कर लेंगे तो यहां पर आने के बाद आप सभी को अकाउंट की नीच प्राइविसी का एक option नजर आ रहा हुगा तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे तो दोस्तों इस section में आपको टिकी से related ज़रूरी प्राइविसी से related option आपको यहां पर मिल जाएंगे जैसे कि सबसे पहले ब्लॉग लिस्ट का हमें एक option दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे यहां पर हमें वो लोग नजर आने वाले हैं जिनकी id को हमने ब्लॉग किया हुगा और उसके बाद who can view my like list हम अगर इस पर टैप करते हैं आगे हमें तीन option मिल जाते हैं everyone friends only me अगर आप चाहते हैं आपकी like क कोई यहां पर select रहने देना है अगर आप चाहते हैं आपको जो follow कर रहा है आपकी जो friends है केवल वही हैं जो आपकी like की की वीडियो को देख पाए इसके लिए अपने second option friends को select कर लेना है अगर आप चाहते हैं कोई भी मेरी like की गई वीडियो को ना देखे तो उसके लिए नीचे वले option को select कर लेना है और उसके बाद आगे enable others to do with my videos अगर आप चाहते हैं आप जितनी वीडियो अपने account पर post करने वाले हैं और उन वीडियो पर कोई भी डियोट न कर पाए तो आपने यहां पर दिये के button को disable कर देना है तो यहां पर आपने नीचे confirm पर click कर देना है और अभी आपकी वीडियो पर कोई भी डियोट नहीं कर पाएगा और उसके बाद आगे enable others to save my videos अगर आप चाहते हैं आपकी post की गई वीडियो को कोई भी अपनी गैलरी में न सेव कर पाए तो आप यहां पर उसे off भी कर सकते हैं जिसके बाद कोई भी आपकी वीडियो को गैलरी में सेव नहीं कर पाएगा और उसके बाद आगे enable others to comment on my videos अगर आप चाहते हैं आपकी post की गई वीडियो पर कोई भी कमेंट न कर पाए तो आप यहां पर दिये के बटन को disable कर सकते हैं अभी आपकी वीडियो पर कोई भी कमेंट नहीं कर पाएगा तो दोस्तों फिल गाउंड की privacy को बढ़ा सकते हैं तो मैं उमीद करूंगा आप सोभी को पता चल गया हुआ कैसे टिकी शॉट वीडियो आप में हम privacy settings कर सकते हैं तो वीडियो एलपफुल रही हो तो वीडियो को like जरूर करें और आगे की आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe कर के साथ में बेल एकन को press जरूर कलीजिए